प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी द्वारा नोट पंदी की घोशना के बाद अब घर में सोना रखने की सीमा भी तैप करती है। अब आपका सोना पुश्टैनी है या नहीं इसे साबित करने के साथ तरीके हैं। इसके लिए आप वसीयत को सबूत के तौर पर इस्तिमाल कर सकते हैं। आपके पुर्थों ने जो वसीयत आपके नाम लिखी है वो पुश्टैनी घहनों की प्रमाणिकता के लिए काफी है। 3. अगर किसीने गिफ्ट के तौर पर आपको सोना या गहना दिया है तो खरीदार के नाम की रसिद अपने पास रख लें। 4. अगर आपके लिए सोना खरीदा है उसे दुकानदार रिसीविंग देगा। उस रसिद की मूल कॉपी या फोटो कॉपी आप अपने पास रख लें। 5. पुराने और नए सोने में काफी अंतर होता है। ऐसे में आप पुराने गहनों या सोने की फोटो कीच कर अपने पास रख लें। जिसे साफ पता चल जाएगा कि इसे आपने नहीं खरीदा है। 6. आपने यदि अपने घर का इंशुलेंस करवाया है और साथ में सोने काफी तो इंशुलेंस पेपर को सबूत के तौर पर इस्तिमाल कर सकते हैं क्यूंकि इंशुलेंस पेपर में आपके घर के साथ साथ यदि आपने गोल का जिक्र भी किया है तो उसका विवरन पेपर प और उसका खुलासा आपने 2014 से 15 तक के संपत्ति कर्मे किया है तो वेह सोना वैक माना जाएगा बशर्ते आपके पास उसकी टैक्स रसीद होनी चाहिए 2. पुष्टानी सोना आपका है या नहीं इसके लिए आप वसीयत को सबूत के तौर पर इस्तिमाद सोना रखने की छूट है ऐसी अफवाही भी ओड़े की पुष्टानी घैनों या सोने पर भी सरकार टैक्स लगाएगी लेकिन वित मंत्राले ने एक बयान चारी करसाफ किया है कि पुष्टैनी घैनों या घोशिताय से खरीदे गए सोने और घैने पर कोई टैक्स नहीं लगेगा अब आपका सोना पुष्टैनी है या नहीं इसे साबित करने के साथ तरीके हैं एक अप फोटो कॉपी आप अपने पास रख लें चार अगर आपने पुष्टैनी घै अपने में काफी अंतर होता है ऐसे में आप पुरा कर सकते हैं आपके पुष्टैनी घैनों की प्रमानिकता के लिए काफी है तीन अगर किसी ने गिफ्ट के तौर पर आपको सोना या गहना दिया है तो खरीदार के नाम की रसिद अपने पास रख लें यानि कि जिस वेक्त प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी द्वारा नोट पंदी की घोशना के बाद अब घर में सोना रखने की सीमा भी तैप करती है हर विवाहित महिला को 500 ग्राम अविवाहित महिला को 250 ग्राम और कुरुशों को 100 ग्राम